राशि के अनुसार जानिए आप किस उम्र में मिलेंगे अपने हमसफर से। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार प्रमाणिक, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल पर। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आप उस विशेष व्यक्ति से कब मिल सकते हैं जो आपको अपना जीवन साथी जैसा महसूस कराता है? वैदिक ज्योतिष के अनुसार आपकी राशि आपको कुछ संकेत दे सकती है कि यह जादुई मुठभेड़ कब होगी। इसके अलावा कोई व्यक्ति अपने जीवन साथी से तब मिल सकता है जब उसकी जन्म कुंडली दशा और गोचर के अनुसार ग्रह समर्थन करते हैं और पक्ष में आते हैं। विवाह के लिए सबसे अनुकूल ग्रहों में से कुछ शुक्र, बृहस्पति, मंगल और बुध हैं। सुखी वैवाहिक जीवन सुनिश्चित करने में यह ग्रह महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। प्यार में एक खास बात होती है कि यह जिसके भी जीवन में होता है उसकी जिंदगी खूबसूरत हो जाती है। लेकिन किस्मत से ही लोगों को अच्छा जीवन साथी मिल पाता है। किसी को उसका मनचाहा पार्टनर कम उम्र में ही मिल जाता है तो किसी को बाद में मिलता है। हालांकि इस बात का कोई निश्चित समय नहीं होता कि आपको कब आपका पार्टनर मिलेगा, लेकिन यह बात काफी हद तक ज्योतिष पर निर्भर करती है। जी हां, आपकी राशि इस बात का जवाब दे सकती है कि आपको आपका पार्टनर कब मिलेगा। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन को अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए जानते हैं कि आप अपनी राशि के अनुसार किस उम्र में मिलेंगी अपने जीवन साथी से। नंबर एक, राशि अग्नि तत्व की राशि मेष के लोग स्वभाव से काफी उग्र होते हैं, लेकिन भीतर से यह उतने ही संवेदनशील भी होते हैं। जैसा कि इनकी पर्सनालिटी होती है, संभव है कि 25 वर्ष की आयु में इन्हें अपना मनपसंद पार्टनर मिल जाए। यह एक ऐसी उम्र होती है जिसमें आप अपनी लव लाइफ और अपने करियर के बारे में गंभीर होकर सोचने लगते हैं। इसलिए इस वक्त पार्टनर मिलने का मतलब है कि आपका रिलेशन लंबे समय तक चलेगा। मेष राशि वाले बहुत तेज और आवेगी होते हैं, इसलिए उनका वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं होता है। वे लंबे समय तक एक ही स्थान पर रहना नहीं चाहते। मेष राशि वाले सीधे साधे होते हैं और दूसरों की भावनाओं और संवेदनाओं की ज्यादा परवाह नहीं करते हैं।
उनके प्रेम संबंध त्वरित और अचानक होते हैं, लेकिन इन्हें अपनी शादीशुदा जिंदगी में हमेशा परेशानियां महसूस होती रहती हैं। नंबर दो, वृष राशि के लोगों को बहुत ही कम उम्र लगभग 18 साल में ही अपना पार्टनर मिल जाता है। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि यह उम्र यह समझ पाने में कि यह प्यार है या फिर सिर्फ आकर्षण, लेकिन इस उम्र में आप बहुत ही मासूम और बहुत ही साफ दिल के होते हैं। ऐसे तो सच्चा जीवन साथी पाने के लिए आपकी सारी उम्र पड़ी है, लेकिन इस उम्र में अगर आपको सच्चे मन से किसी से प्यार होता है तो ऐसा प्यार बहुत ही निस्वार्थ होता है, जिसमें केवल सच्चाई होती है। कुंभ राशि वाले प्रभुत्वशाली और जिद्दी होते हैं। वे व्यावहारिक, सफल और भरोसेमंद होते हैं। वे उल्लेखनीय सहन शक्ति के साथ अक्सर धैर्यवान और दृढ़ निश्चय होते हैं। इनका वैवाहिक जीवन अच्छा रहता है। नंबर तीन, मिथुन राशि के लोगों के स्वभाव में काफी उत्सुकता होती है और इन्हें अपना मनपसंद साथी 19 साल की उम्र में मिल सकता है, लेकिन आपके अंदर एक समझदारी जीवन के दूसरे पड़ाव में जाकर आ पाती है। आपके चंचल स्वभाव का यह नतीजा होता है कि आप किसी एक के साथ अपना सारा जीवन नहीं बिता पाते हैं। आपका ब्रेकअप भी होता है और आपको फिर से पार्टनर भी मिल जाता है, लेकिन एक उम्र के बाद आपके स्वभाव में भी परिपक्वता आ जाती है और फिर आप ईमानदारी के साथ अपना जीवन बताते हैं। मिथुन राशि वालों का मूड बदलता रहता है और उनका चरित्र एवं स्वभाव दोहरा होता है। वे बेचैन, कूटनीतिक और महत्वाकांक्षी होते हैं। स्वभाव से वे चुलबुले होते हैं और उनके एक से अधिक अफेयर होते हैं। वे 27 से 32 साल की उम्र में अपने सच्चे जीवन साथी से मिलते हैं। इनके इसी स्वभाव के कारण इन्हें वैवाहिक जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। नंबर चार, कर्क राशि। आपकी राशि के लोग स्वभाव से बहुत रोमांटिक होते हैं। आप बचपन से ही अपने मनपसंद जीवन साथी के सपने देखते हैं, इसलिए आपको आपका मनपसंद पार्टनर यंग एज यानी कि लगभग 21 साल की उम्र में ही मिल जाता है। इस उम्र में आपके मन में बहुत ही सुनहरी यादें रह जाती हैं और आपके मन में नया कुछ जानने और समझाने की ख्वाहिशें भी होती हैं।
इस राशि के जातक अपनी कड़ी मेहनत के लिए जाने जाते हैं, जो उन्हें जीवन में सफलता हासिल करने में मदद करती है। नंबर पाँच सिंह राशि वाले अत्यधिक दयालु, उदार, सच्चे, स्पष्ट और आधिकारिक होते हैं। यह धन के मामले में स्वाभिमानी और भाग्यशाली होते हैं। प्यार के मामले में यह स्वामित्व वाले भावुक और वफादार होते हैं, उन्हें प्यार की जरूरत होती है। लेकिन उनके जिद्दी स्वभाव के कारण यह उन तक नहीं पहुंच पाता। वे 27 से 30 साल की उम्र के बीच अपने जीवन साथी से मिलते हैं। सिंह राशि वाले प्यार व्यार में बहुत यकीन नहीं करते और इस बारे में अधिक सोचते हैं, इसलिए आपकी राशि के लोगों को सच्चा प्यार पाने में काफी समय लग जाता है। नंबर छह, कन्या राशि। अगर आप कन्या राशि के हैं तो आप दिल और दिमाग के बीच में फंसे रहने की वजह से अपनी लाइफ में सही फैसला लेने में काफी देर लगा लेते हैं। हालांकि आपको अपने दोस्तों से उनके पार्टनर के बारे में जानने में काफी मजा आता है। कर्क राशि वालों को उनका मनपसंद पार्टनर यंग एज यानी कि लगभग 21 साल की उम्र में ही मिल जाती है। वृश्चिक राशि वाले इस मामले में बहुत ही लकी होते हैं। कम उम्र में आप है, लेकिन अपने बारे में आप कोई फैसला जल्दी नहीं ले पाते हैं। आप अपने परिवार के लोग और दोस्तों के बीच में अधिक खुश रहते हैं और इसी वजह से इस बारे में जल्द नहीं सोच पाते हैं। कन्या राशि वालों में विश्लेषणात्मक कौशल अच्छा होता है। वे ना तो आसानी से दूसरों से प्रभावित होते हैं और नहीं धोखा खाते हैं। वे 24 से 28 वर्ष की उम्र के बीच अपने जीवन साथी से मिलते हैं। उनका वैवाहिक जीवन हल्के ढंग से कहें तो सामान्य है। नंबर सात, तुला राशि के लोगों को उनका मनपसंद जीवन साथी 20 साल की उम्र में ही मिल जाता है। यह ऐसा वक्त होता है जब आप अपने जीवन साथी के बारे में सोचते हैं और साथ ही कंफ्यूज भी रहते हैं। आपको एक ऐसा पार्टनर मिलता है जो कि जीवन के अहम फैसले लेने में आपकी काफी मदद करता है। ऐसे पार्टनर के साथ आप सबसे ज्यादा खुश महसूस करते हैं। संभवत वह आपका अच्छा दोस्त भी बन जाता है। तुला राशि के जातक अपने विचारों और कार्यों में नायक होते हैं। उनके पास बहुत दूरदर्शिता और अंतर्ज्ञान है। उनके मित्रों और परिचितों का एक बड़ा समूह है। नंबर आठ, वृश्चिक राशि वाले इस मामले में बहुत ही लकी होते हैं और इन्हें बहुत ही कम उम्र में इनका पसंदीदा पार्टनर मिल जाता है। संभव है कि कम एज में ही आपको पार्टनर मिल जाए, मगर आपको इस बात का पता नहीं होता है कि यह पार्टनर जीवन भर का साथ निभा भी पाएगा या नहीं। इसके बावजूद आप उसके साथ पूरी ईमानदारी से रिश्ता निभाते हैं।
वहीं बदले में आपके पार्टनर से भी आपको भरपूर प्यार मिलता है। वृश्चिक दृढ़ निश्चय, स्वतंत्र और ऊर्जावान होते हैं, उनका व्यक्तित्व चुंबकीय है और वे बहुमुखी हैं। वे अपने यौन जीवन में बहुत मांग करने वाले होते हैं और घर पर हठ धर्मी और हावी होने वाले होते हैं। उन्हें अपनी शादी में हमेशा परेशानी का सामना करना पड़ता है। नंबर नौ धनु राशि अपनी लाइफ के लिए भले ही आप किसी पर निर्भर नहीं रहते हैं, लेकिन आप ऐसा रिश्ता चाहते हैं कि जो बंधन में बंधकर केवल आपके साथ रहे। किसी के साथ रिलेशनशिप से पहले आप काफी सोचते और समझते हैं, इसलिए आप 20 साल की उम्र के बाद 30 तक आते आते अपने पार्टनर को ढूंढ पाते हैं। इस वक्त आप भी कमिटमेंट में रहने के लिए पूरी तरह से तैयार रहते हैं। नंबर 10 मकर राशि के लोग इस मामले में काफी समझदार होते हैं। यह यूँ ही किसी को अपना दिल नहीं देते हैं। इनके लिए रिलेशन का मतलब हर प्रकार से अच्छा होना है। इन्हें सच्चा साथी अपनी शर्तों पर चाहिए होता है। यह रिलेशनशिप के मामले में बहुत ही जांच परख कर और हर पहलू के बारे में विचार करके ही फैसला लेते हैं। यही वजह है कि भले ही देर से सही, लेकिन यह जिसके साथ भी रिलेशनशिप रखते हैं उसे पूरी शिद्दत के साथ निभाते हैं। इन्हें सदैव एक परिपक्व और जिम्मेदार पार्टनर की तलाश होती है। यह मानसिक रूप से मजबूत, दृढ़ निश्चय और अपने सभी कार्यों में स्वतंत्र हैं। यह मेहनती होने के साथ साथ विचारक भी होते हैं। उनके मूढ़ी व्यवहार के कारण अक्सर दूसरों द्वारा उनकी गलत व्याख्या की जाती है। वे 22 से 26 वर्ष की उम्र के बीच अपने जीवन साथी से मिल पाते हैं। उनका पारिवारिक जीवन आमतौर पर परेशानी भरा होता है। नंबर 11 कुंभ राशि प्यार के मामले में आपको हमेशा दूसरों पर संदेह ही रहता है। आपको आपका पार्टनर 22 की उम्र तक मिल जाता है। आप किसी ऐसे पार्टनर की तलाश में रहते हैं जिस पर आप भरोसा कर सके और जिसके साथ आप प्यार का रिश्ता उम्र भर निभा सकें। आपको ऐसा पार्टनर चाहिए जो आप जैसे हैं वैसा आपको स्वीकार करें। कोई ऐसा व्यक्ति जो कि यह समझे कि प्यार में आपको भी स्पेस और फ्रीडम चाहिए। प्यार का रिश्ता उम्र भर निभा सकें। आपको ऐसा पार्टनर चाहिए जो आप जैसे हैं वैसा आपको स्वीकार करें। कोई ऐसा व्यक्ति जो कि यह समझे कि प्यार में आपको भी स्पेस और फ्रीडम चाहिए। नंबर 12 मीन राशि के लोग सदैव प्यार की तलाश में रहते हैं। आपके लिए किसी से प्यार करना और फिर उसकी परवाह करना ही सब कुछ होता है।
फिर जब आपको ऐसा कोई पार्टनर मिल जाता है तो आप प्यार में कभी रुकते नहीं हैं। आपको 19 साल की उम्र में ही आपका सच्चा पार्टनर मिल जाता है। आप किसी ऐसे साथी की तलाश में होते हैं जो आपका सच्चा पार्टनर भी बन सके और आपका अच्छा दोस्त भी बने और आपको सच्चा प्यार भी मिले। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा।